तो दोस्तों यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट में क्या बड़ा गेम होने वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको पहले बता देता हूँ कि डेफिनेटली जो आपने थंबनेल में देखा है कुछ उसी तरीके का मार्केट यहाँ पर आने वाले दिन में दिखाई पड़ सकता है। रीज़न मैं आपको उसका डेफिनेटली बताऊंगा ताकि आपको ये ना लगे कि सर ठीक है आपने बोल तो दिया कि मार्केट में यहाँ पर गैप अप ओपन हो सकता है, लेकिन उसके पीछे का रीजन्स क्या है। तो जब यूएस मार्केट लास्ट क्लोज हुए थे तो क्लोजिंग के टाइम पे अगर हम यहाँ पर देखें, जस्ट मैंने जूम किया है तो आप देखोगे यूएस फ्यूचर्स में अचानक से 630 पॉइंट की तेजी, कुछ डेटा वगैरह शायद से इनका आया होगा। डाउ जोन्स में 500 पॉइंट की तेजी है, ऑलमोस्ट 600 पॉइंट की ही मान के चलो आप इसको। नैस्डैक फ्लैट है, लेकिन डाउ जोन्स और यूएस फ्यूचर्स में जो है एक ज़बरदस्त तेजी हमको यहाँ पर देखने। अब यूएस फ्यूचर्स क्या है, ये डाउ जोन्स का ही जैसे Nifty है और Nifty फ्यूचर्स है, तो सेम काइंड ऑफ है ये। तो यहाँ पर एक बड़ा जंप हमको देखने को मिल रहा है। साथ में यहाँ पर जो है अब इलेक्शन की जो क्लैरिटी है थोड़ा थोड़ा आने लग चुकी है, पूरा प्योर कंफर्मेशन अभी नहीं हुआ है, एग्जिट पोल के रिजल्ट अभी नहीं आए हैं जो न्यूज़ चैनल वाले बताते हैं, लेकिन कुछ कुछ क्लैरिटी मिलनी शुरू हो चुकी है कि BJP is making a majority this time. ये अभी कुछ आई है, र्यूमर्स है, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, जो मैंने सुना है, जो मैंने पढ़ा है आर्टिकल्स में, मैं आपके साथ वो शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर 300 प्लस या 320, 330 प्लस अगर मेजोरिटी गवर्नमेंट, यहाँ पर मेजोरिटी तो नहीं होगी, बट अगर बीजेपी इतना सीट्स ला पाती खुद के दम पे, तो यहाँ पर मार्केट मंडे को इसको सेलिब्रेट कर सकता है। और सेलिब्रेट अगर मार्केट इसको करता है तो we are assuming around a very good gap up in sorry very good gap up in Monday trading session. अब ये आपके सामने आते हैं किसी के भी स्टॉक ऑप्शंस के हों या इंडेक्स के ऑप्शंस के हों, तो उनके प्रीमियम ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाते हैं। अब जैसे ही क्या होता है, ये इवेंट खत्म हो जाता है, जैसे इलेक्शन के रिजल्ट आ चुके होंगे और गवर्नमेंट बन चुकी होगी, तो वो जो आपके प्रीमियम सात सौ रुपये पे हैं, आठ सौ रुपये पे हैं, वो एकदम से झटाक से गिरेंगे और आपको देखते ही देखते हो सकता है एक दिन में ही वो दो सौ और तीन सौ पे आ जाए। तो इतना ज़्यादा डिक्रीज इनमें देखने को मिलता है। लेकिन जब तक इलेक्शन के रिजल्ट नहीं आए हैं तब तक ये सात सौ आठ सौ हो सकता है, इससे और इंक्रीज हज़ार बारह सौ भी जा सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अभी Nifty को हम देख रहे थे दोस्तों, गैप अप कहाँ तक पॉसिबिलिटीज हैं और क्या यहाँ पर हो सकता है। डेली टाइम फ्रेम ओपन कर रहा हूँ और डेली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो बहुत ही प्यारा एक मतलब एक हेल्थी रिट्रेसमेंट मार्केट ने ले चुका है। We are expecting, we were expecting, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगर ये जो रिट्रेसमेंट था यहाँ तक आ जाता तो सोने पे सुहागा हो जाता, बहुत ही प्यारा एक मार्केट बन जाता ट्रेड करने लायक, लेकिन इतना नहीं हुआ। चलो ठीक है, इसने 50% भी अगर अपना रिट्रेसमेंट दिया है तो it is good, well and good. तो यहाँ पर भी हम इसको रिट्रेसमेंट मान लेते हैं कि मार्केट ने कर लिया है अपना।
ट्रेंड लाइन कुछ दिखाई पड़ रही है, बिल्कुल कॉपी या बुक वाला आ, आ, क्या कहते हैं बुक वाला कॉपी पैटर्न तो आपको नहीं मिलेगा, but this is kind of a inverse head and shoulders pattern, complex head and shoulders pattern हम इसको कह सकते हैं इनवर्स वाला। लेकिन ध्यान सबसे पहले तो जिस बेस पे मार्केट है, in case of any situation market ने गैप अप दिया और गैप अप के बाद मार्केट एकदम से कुछ न्यूज़ कुछ भी, क्योंकि फ्लक्चुएशंस रहने वाले हैं, आप लोग जानते हो ना कि भाई इतना बड़ा इवेंट है, मार्केट में 500 पॉइंट ऊपर 500 पॉइंट नीचे ऐसा होने वाला है Banknifty में 4 जून को। तो आप हालत मतलब इतनी बुरी हालत रहेगी 4 जून को कि जिसने ऑप्शन ट्रेड किया तो उसकी लंका लगनी तय है। और किसी की राइट डायरेक्शन रही, जिसने सही डायरेक्शन में तुक्का, जिस सही डायरेक्शन तो उस दिन कुछ होती नहीं है, पर जिसकी डायरेक्शन मतलब जिसने तुक्का मार लिया सही डायरेक्शन में, वो बहुत अच्छा पैसा बना सकता है। तो ये चीज़ भी ध्यान देने वाली है। तो इन केस में जैसे कि मैं कह रहा हूँ मार्केट गैप ओपन हुआ और मार्केट अचानक से नीचे आ गया, क्योंकि फ्लक्चुएशन अब बढ़ने वाली है ना, जैसे एग्जिट पोल आएंगे कि भाई इतनी सीट यहाँ पर इसकी आ रही है, इस पार्टी की आ रही है, तो फिर मार्केट धड़ाम से 200 पॉइंट नीचे, और जैसे आएगा कि मार्केट में कि भाई वो वाली पार्टी जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो इतनी सीट आ रही तो फिर मार्केट ऊपर, तो ये फ्लक्चुएशन रहेंगी। तो अचानक से यहाँ पर कहीं मिलता है जो कि लेवल है 22,500 का, तो ये आपके लिए as a dip buying level की तरह एक्ट कर सकता है और आप इसको अपर साइड के लिए प्ले कर सकते हो। इन केस अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो या गैप डाउन ओपन हो, जिसकी पॉसिबिलिटीज कम है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ एक हाइपोथेटिकल कंडीशन हम मान के चल रहे हैं। जो ब्रेकआउट लेवल की मैं बात कर रहा था इस तरीके से भी और इस तरीके से, क्योंकि लेवल दोनों का सेम ही है, अगर आप इस तरीके से ड्रॉ करो चाहे इस तरीके से ड्रॉ करो, लेवल होने वाला है 22,650, 22,650 के ऊपर अगर मार्केट इन केस अगर आप ये भी मान के चलो ना, आप इस तरीके से मान के चलो कि 22,650 का जो लेवल है, अब मार्केट ने क्या किया, ये आपका यहाँ पर रहने वाला है ब्रेकआउट लेवल। मार्केट ने कहीं इधर गैप अप ओपन दिया और गैप अप ओपन के बाद सीधा ऊपर जाने लगता है। देखो रिस्की तो रहने वाला है भाई, रिस्की तो यहाँ पर ऑप्शन ट्रेडिंग रहने वाली है 4 जून तक, ये बात आप मा, मान के चलो आप। तो ये 22,650 को जो लेवल होगा तो ये आपके लिए एज एक बाइंग लेवल की तरह काम कर सकता है मार्केट में, एक ब्रेकआउट बाइंग लेवल की तरह काम कर सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और टारगेट आपके काफ़ी यहाँ पर 22,800 तक भी जा सकते हैं सिंगल शॉट में। ओके, अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस से सेलिंग लेवल की बात करते हैं। तो देखो सेलिंग में रेजिस्टेंस पर अभी यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं हूँ, जैसे क्योंकि हमको ना एडॉप्ट करना पड़ता है मार्केट की सिचुएशन क्या है, मार्केट की कंडीशंस के, ये नहीं कि बस हर टाइम पे सेलिंग करेंगे रेजिस्टेंस पे, ऐसा नहीं होता है। Depend on the markets, what is the behaviour of market, market का बिहेवियर क्या है। तो अभी यहाँ पर ऊपर के लेवल पे सेलिंग करने का नहीं है। हाँ, अगर अनफॉर्चुनेटली कुछ बड़ा इवेंट, कुछ बड़ी न्यूज़ आ जाती है तो सेलिंग तब भी नहीं करनी मेरे हिसाब से, बट ठीक है लेवल देने वाली बात है तो मैं दे देता हूँ आपको 22,460 का जब ब्रेक डाउन करेगा तो 460 आपको कहीं इधर के आसपास निकल कर आता है। तो अगर मार्केट 22,460 के नीचे जाता है तो आप रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, तो ये आपका बाइंग लेवल रहेगा। और ये रही कुछ Nifty की Analysis. अब दोस्तों यहाँ पर क्या करने वाले हैं, यहाँ पर करने वाले Banknifty की बात की Banknifty में किस तरीके से हम ट्रेड करके चल सकते हैं मंडे के ट्रेडिंग सेशन में। तो जैसे कि मैंने आपको अभी उसके टाइम फ्रेम पर डेली टाइम फ्रेम पर Nifty बताया था, वैसे मैं आपको Banknifty भी डेली टाइम फ्रेम पर बता रहा हूँ। तो आप देखोगे तो यहाँ पर एक चैनल पैटर्न के बीच में ये Banknifty ट्रेड कर रहा था काफ़ी लंबे समय से। पर लेकिन आपने एक इंटरेस्टिंगली चीज़ नोटिस करी होगी, अगर तो नहीं करी तो मैं आपको बता देता हूँ। जो Nifty में है ना, Nifty में थोड़ा सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है पिछले कुछ दिनों से। वेयर अगर Banknifty में देखोगे तो Banknifty में प्रेशर नहीं है। रीज़न because of her video में, हर डे Market Analysis की वीडियो में आपको बता रहा हूँ, वो दो तीन लीडर Stocks, कल कल तो खैर कोटक में भी काफ़ी अच्छा गिरा, लेकिन लास्ट में फिर रिकवर कर गया। लेकिन जो दिग्गज, जिसको जाइंट, जो हाथी है Banknifty का, वो नहीं गिर रहा है। क्यों नहीं गिर रहा है? क्योंकि वो चला ही नहीं है इस तेजी में। जो तेजी आई Banknifty में उसने बिल्कुल पार्टिसिपेट नहीं किया। पीएसयू स्टॉक भागे और उसके जो साथी हैं वो भागे, लेकिन वो दिग्गज नहीं भागा। कौन सा बैंक आप अच्छी तरीके से जानते हो, तो वो नहीं गिर रहा है और वो Banknifty को नीचे नहीं गिरने दे रहा है। तो अगर वो यहाँ से अभी उसने तो मूवमेंट दिया ही नहीं, अगर वो यहाँ से दो तीन परसेंट और भागता है तो Banknifty को पचास हज़ार जाने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अभी क्या करते हैं हम, हम चलते हैं दोस्तों यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम पर, यानी कि हम चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर देखते हैं कि क्या यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ बनती हुई हमको दिखाई पड़ रही हैं, क्या हम ब्रेक अगर गैप अप ओपन होता है तो किस तरीके से ट्रेड करना है। तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप देखोगे तो मार्केट पिछले तीन चार दिन से इसी लेवल पर है। मार्केट पिछले तीन चार दिन से मार्केट क्या कर रहा है, नीचे जा रहा है, फिर ऊपर आ रहा है, फिर नीचे, up down up down up down, लेकिन इस रेंज को नहीं निकाल पा रहा है। अभी रेंज है एक किस्म से, मैंने परफेक्टली अगर आप देखोगे तो इस तरीके से है, like this, this it is like this, इस तरीके से। तो क्या हो रहा है, इसी रेंज में टहल रहा है। अब आप देखोगे तो ये एक इस तरीके से एक रेंज बन रही है Banknifty. अगर आप चार्ट को थोड़ा क्लोजली ऑब्जर्व करते हो तो ही आप ये चीज़ नोटिस कर पाओगे। तो अब इस तरीके से इस मतलब Banknifty में किस तरीके से ट्रेड किया जा सकता है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। देखिए Banknifty में थोड़ा बहुत ही थोड़ा क्या बहुत ही कंफ्यूजिंग हो चुका है लेवल्स को निकालना, बट फिर भी मैंने कुछ लेवल्स निकाल के रखे हैं। जो लेवल आपका फर्स्ट निकल कर आता है that is the forty nine thousand, forty nine thousand two hundred का। अब forty nine thousand two hundred है कहाँ पर, पहले देखते हैं। ये है आपका इधर। और अभी मार्केट कहाँ पर ट्रेड कर रहा है, अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है forty nine, forty eight thousand nine hundred eighty पे। इन केस अगर मार्केट 200, 300, 400, 500 पॉइंट का गैप अप देता है, भाई देखो हमारे हाथ से बात फिर निकल जाती है, क्योंकि गैप अप इतना बड़ा है तो बात तो निकलेगी ही हाथ से। लेकिन इन केस अगर मार्केट 200, 250, 150 पॉइंट का गैप अप देता है, तब हमारे हाथ में बात बनी हुई, तब हम पकड़ में हमारा Banknifty अभी भी। तो हम क्या कर सकते हैं, 49,200 के ऊपर जब ये निकलेगा तो हम यहाँ पर एक बाई साइड का ब्रेकआउट ट्रेड देख सकते हैं। Then we can see अब 49,200, बट उससे पहले हम यहाँ पर Banknifty में बाइंग के लिए नहीं देख सकते। बड़ा गैप अप होगा तो बात निकल जाएगी, लेकिन वो अच्छी है, जिन्होंने पोजीशन बना के रखी पहले की उनके लिए बहुत अच्छी बात है ये।
अच्छा, अभी यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं, जो दूसरा बाइंग लेवल होगा in case of worst case scenario, क्योंकि कभी-कभी बहुत अनहोनी हो सकती है, तो 48,415 इंट्राडे लेवल, तो वो आपका निकल कर आता है कहीं इधर। लेट सपोज कुछ न्यूज़ ऐसी आ गई रातों रात की मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया, जो कि होगा नहीं बट हो गया तो, या फिर एक शार्प कट आया डाउन इस तरीके से और फिर ऊपर निकल गया, तो आपके पास एक ट्रिगर हो सकता है 48,450 का बाइंग लेवल। तो ये दो जो है आपके लिए बाइंग लेवल की तरह एक्ट करने वाले हैं। Now let's talk about let's talk about the selling side. तो अभी हमने बात करी थी 49,200 एक बाइंग लेवल होगा और ब्रेकआउट बाइंग लेवल होगा, बट 49,000 टू 49,100 ये एक सेलिंग रेंज होगी, ये एक रेजिस्टेंस जोन होगा आपका, जो कि आपका देखो प्रीवियसली मार्केट ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस भी लिया था, सपोर्ट लिया, फिर अगेन सपोर्ट सपोर्ट लिया, फिर अगेन सपोर्ट लिया, अगेन रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस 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 रेजिस्टेंस। तो हम इस लेवल को इग्नोर नहीं कर सकते, अंडरएस्टिमेट नहीं कर सकते। This could be the very strong resistance. अगर इसके ऊपर गैप अप ओपन हुआ तब तो बात ही खत्म, बट अगर इसके आसपास कहीं ओपन हुआ या फ्लैट ओपन होकर यहाँ पर कहीं रुकने लगा तो इसको आप एज अ सेलिंग लेवल की तरह देख सकते हो। सेलिंग करना कोई जरूरी नहीं, बाइंग के लिए मेरे लिए ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगा। अगर मैं देखूँ तो मैं सेलिंग थोड़ा अवॉइड करूँगा अगले दो तीन दिन तक, बट अगर अब आप रिस्की ट्रेडर हो तो आपके लिए मैंने बता दी है। तो ये रही कुछ Banknifty की Analysis. ओके नाउ दोस्तों, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Market Trader ऑफिशियल नाम से, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर मैं सारे मार्केट के लेवल्स अपडेट कर देता हूँ, Stocks के कभी-कभी चार्ट पोस्ट कर देता हूँ कि कौन सा स्टॉक ब्रेकआउट दे रहा है, तो उनके बारे में आप इन्फॉर्मेशन सीखना चाहते हो, देखो लर्निंग पर्पस के लिए टेलीग्राम बनाया गया है, जितने भी लोग सीखना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं, जो नहीं सीखना चाहते वो मत ज्वाइन करिएगा। कुछ मोटिवेशनल थॉट मेरे मन में आ रहे थे तो मैंने यहाँ पर लिख के डाले हैं, कई लोगों ने इसको पसंद किया है, जाके एक बार चेक करना क्या लिखा हुआ है मैंने। ओके, अभी बात करते हैं दोस्तों फिन Nifty इंडेक्स के बारे में कि फिन फिन Nifty इंडेक्स में क्या हो रहा है। तो फिन Nifty इंडेक्स भी similar kind of bank Nifty की तरह ही रिएक्ट करता है। सेलिंग की बात अगर हम करें तो इतनी प्रेशर वाली सेलिंग यहाँ पर हुई नहीं है जितनी Nifty में हुई है। Banknifty और फिन Nifty में थोड़ा कम हुई है सेलिंग। तो अगर आप देखोगे तो ये बिल्कुल इस लेवल पर है, रेजिस्टेंस है, माइनर है, कोई बड़ा रेजिस्टेंस नहीं है। इसको निकालता है तो फिर ऊपर के लिए निकलता है और रेजिस्टेंस लेता है तो फिर नीचे के लिए आ सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पर, देखो ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, जो मैंने आपको लेवल्स दिए हैं सेलिंग के लिए, ऐसा नहीं कि सेलिंग करनी नहीं है। अगर उन लेवल पर आता है और आप रिस्क ले सकते हो तो वो सेलिंग लेवल एक्ट करेंगे, काम कर सकते हैं, लेकिन रिस्क ही है, बस मैं ये कह रहा हूँ। कल को आप ये ना कहो कि देखो सर मार्केट में तो सेलिंग आएगी, आ गई, लेकिन आपने कहा कि सेल करना नहीं है। सेल करना है, लेकिन वही जो झेल सकते हैं उस सेलिंग प्रेशर को, जो उस वॉलेटिलिटी को झेल सकते हैं। भाई मैं तो नहीं झेल सकता, मैं लेवल बता रहा हूँ।
झेल नहीं सकता मैं सेलिंग, क्योंकि इतनी वॉलेटिलिटी, मान लो मैंने सेल पोजीशन बनाई अपनी रेजिस्टेंस पर और मार्केट धड़ाम से ऊपर आ गया तो मैं क्या करूंगा? तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं यहाँ पर ब्रेकआउट प्ले कर सकता हूं। ब्रेकआउट में जो रैली आएगी उसको मैं प्ले कर सकता हूँ। एक डायरेक्शन के लिए आप खेलो, दोनों डायरेक्शन के लिए खेलने जाओगे तो फिर हाथ जल सकते हैं आप लोगों के, ध्यान देना इस चीज़ में। जो ट्रेड कर रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, <laughs> वैसे घर में नहीं जलेंगे हाथ ऐसे ही। फिन Nifty की बात करते हैं तो फिन समझ गए होंगे समझदार लोग जो हैं। फिन Nifty की मैं बात कर रहा हूँ तो फिन Nifty का जो आपका पहला दोस्तों बाइंग लेवल होने वाला है that will be twenty one thousand eight hundred forty। वही जो मैं बात कर रहा था ब्रेकआउट बाइंग लेवल की, twenty one thousand eight hundred forty मान के चल लो या twenty one thousand eight hundred fifty, इक्कीस आठ सौ पचास के ऊपर अगर फिन Nifty निकलता है तो ये हमारा ब्रेकआउट बाइंग लेवल होगा विच इज अराउंड हेयर, ठीक है। तो अभी मार्केट यहाँ पर है इक्कीस सात सौ पे, यानी यहाँ से डेढ़ सौ पॉइंट का गैप अप अगर मार्केट देता है और फिर ऊपर निकलता है then we can also play for the buy side, but immediately नौ बज के पंद्रह मिनट पे नहीं, ध्यान देना इस चीज़ का, नौ बज के पैंतीस मिनट के बाद ही ट्रेड एग्जीक्यूट करना, जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे उससे पहले नहीं करना है एग्जीक्यूट, क्योंकि नौ पंद्रह पे वॉलेटिलिटी बहुत रहने वाली है। जो आपका दूसरा बाइंग लेवल रहेगा that will be twenty one thousand five hundred eighty, और वो आपका यहाँ पर कहीं निकल कर आता है इस लेवल पर। तो अगर यहाँ कहीं आ जाता है तो फिर ये तो एक बहुत ही बेस्ट सिनेरियो मेरे को लगता है हो सकता है मार्केट में ट्रेड करने के लिए। ये रहे बाइंग लेवल्स। अनफॉर्चुनेटली फिन Nifty में कोई सेलिंग लेवल है नहीं, क्योंकि यहाँ पर सेलिंग के लिए मुझे प्रेफरेबल कुछ लग नहीं रहा है, यहाँ पर सेलिंग करने का मन भी नहीं कर रहा है। तो Nifty bank Nifty is okay index for the selling side अगर आप देखना चाहते हो, बट फिन Nifty में नहीं। तो दोस्तों ये रही हमारी कुछ Market Analysis. Video के बीच में मैं बोलना भूल गया था कि वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना, लेकिन अभी बोल देता हूँ प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन प्ले करता है, आप लोग जान भी नहीं सकते। चैनल को सब्सक्राइब करना अगर पहली बार, और बेल आइकन जरूर और जरूर प्रेस करना। Thank you so much for watching दोस्तों।